गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम पढ़ेंगे पाठ चार, घटा घिरी झूम के। तो घटा क्या होती हैं? जब काले बादल आ जाते हैं। घिरी झूम के मतलब हमारे आसपास काले घटा जब छा जाती है, तब हम उसे कहते हैं घटा गिरी झूम के। आई है पर्वत के शिखरों को चूम के, घटा घिरी झूम के। तो पर्वत और शिखर, पर्वत क्या होते हैं? पर्वत होते हैं पहाड़ और शिखर होती है पहाड़ों की चोटियाँ। तो घटा कहाँ से आई है? पर्वत के शिखरों को चूम के, पर्वत पहाड़ों की जो चोटियाँ हैं उनको चूम के आई है। बादल के पंखों पर इसका अधिकार है, बिजली की चमक से इसको तो प्यार है, हवा और बूंदों की इस पर भरमार है। तो यहाँ कवि क्या कहते हैं? कवि कहते हैं कि बादल के पंखों पर इसका अधिकार है। जो घटा होती है, घटा कैसी होती है? वो बादल होते हैं जो बहुत गहरे काले रंग के हो जाते हैं, जिनमें पानी बहुत भरा होता है और जो हमारे यहाँ बरखा, बारिश लेके आते हैं। ऐसे तो बादल आसमान में बहुत होते हैं, लेकिन घटाएँ कौन सी होती हैं? घटाएँ होती हैं काले बादल। तो काले बादल जो हैं वो कहाँ आते हैं? आसमान में आके क्या करते हैं? बिजली की चमक से इसको तो प्यार है। तो बिजली की जो चमक है, क्या होता है? जब घटाएँ छाती हैं, जब काले बादल आते हैं तो क्या होता है? वो आपस में टकराते हैं और क्या होता है? बिजली पैदा होती है, तो बिजली कड़कती है। आपने कई बार देखा होगा, बिजली कड़कती है। हवा और बूंदों की इस पर भरमार है और जो हवा और बूंदे, उसी समय हवा भी चलने लगती है और बूंदें भी बरसती हैं, पानी भी बरसता है, क्योंकि काले बादल जो हैं वो पानी से भरपूर होते हैं। साथी हैं ये सब इस भोली मासूम के घटाघिरी झूम के। तो ये जो घटा है इसके साथी हैं कौन है? बादल, बिजली, ठीक है, बूंदें और हवा। तो इस जब काली घटाएँ छाती हैं तो ये सब इसके साथ साथ आते हैं। गलियों बाजारों में इसका ही शोर है, धूमधाम तड़क भड़क गर्जन घनघोर है, इसके ही स्वागत में नाच रहा मोर है। तो जब काले बादल छाते हैं तो क्या होता है? गलियों बाजारों में शोर मच जाता है, जोर जोर से बिजली कड़कने लगती है, बादल गरजने लगते हैं, आवाज होने लगती है। तो क्या होता है? इसके ही स्वागत में नाच रहा मोर है। तो मोर कब नाचता है? मोर हमेशा बारिश आने पर नाचता है, मोर खुशी से नाच उठता है। तो मोर किसका स्वागत कर रहा है? मोर काली घटाओं का स्वागत स्वागत कर रहा है, वर्षा ऋतु का स्वागत करता है। नदियों तालाबों से आई है घूम के घटागिरी झूम के। तो घटा कहाँ कहाँ से आई है? नदियों और तालाबों से भी घूम के आई है। Then हवा चली सिंह रही पेड़ों की डालियां, पीपल के पत्ते भी बजा रहे तालियाँ, बूंदों में पल रही ढेरों खुशहालियाँ। क्या कहने इसकी इस मस्ती के धूम के घटा घिरी झूम के। तो हवा चली सिहर रही, जब हवा चलती है तो सिहर रही। सिहर रही का मतलब होता है कांप रही। कौन कांप रही हैं? पेड़ों की डालियाँ। जब तेज हवा चलती हैं तो पेड़ की डालियाँ हिलने लगती हैं। कांपने लगती हैं का मतलब जोर जोर से हिलने लगती हैं। कांपना होता है जोर जोर से हिलना। पीपल के पत्ते भी बजा रहे तालियाँ। पीपल एक पेड़ होता है तो पीपल के जो पत्ते हैं वो आपस में टकराते हैं तो टकरा टकरा के एक आवाज करते हैं, जैसे कि मानो तालियाँ बजा रहे हैं। बूंदों में पल रही ढेरों खुशहालियाँ। अब बूंदों में पल रही ढेरों खुशहालियों का मतलब है कि जब बूंदें आती हैं तो वह हमारी धरती पर बहुत सी खुशहालियाँ लेकर आती हैं। जो फल फूल हैं, जो पेड़ पत्ते हैं, सब मुस्कुरा उठते हैं और धरती पर जहाँ पर पानी ना बरसा हो, पानी बरसे तो पेड़ पौधों को पानी मिलता है और हर तरफ हरियाली छा जाती है। तो इस तरह हर तरफ खुशहाली फैल जाती है। क्या कहने इसकी इस मस्ती के धूम के घटा घिरी झूम के। तो इसकी मस्ती के धूम के, जो धूम है, इसका जो आने का मजा है, उससे क्या कहने हैं घटा घिरी झूम के। तो इसके कवि कवि हैं योगेंद्र दत्त शर्मा। इस कविता के कवि हैं योगेंद्र दत्त शर्मा। तो ये कविता हमें क्या सिखाती है? प्रकृति प्रेम, सौंदर्य बोध, जो हमारी प्रकृति है हम उससे और प्यार करें। तो ये कविता हमें वो सिखाती है कि जब घटाएं आती हैं तो प्रकृति और भी मनमोहक हो जाती है। धन्यवाद।